Hello and welcome to this lecture आसके इस lecture में हम बात करने वाले है final keyword के बारे में पिसले lecture के अंदर में देखा था abstract method और abstract class की इस तरह से बनाये जाते हैं अब हम बात करते है next final keyword final keyword को आप user को कुछ अपनी properties कुछ अपने attributes को restrict करने के लिए use कर सकते हैं for example final keyword की मदद से आप कोई variable को final बना सकते हैं आप किसी method को भी final बना सकते हैं और साथ ही साथ किसी एक particular class को भी आप final बना सकते हैं ठीक है तो final keyword को हम किसी variable method या फिर class के साथ use करें और उन सभी का मतलब क्या है वो भी हम देखेंगे चले तो सबसे पहले हम बात करता है final variable के बारे तो जब भी किसी variable को आप final बनाते हो तो फिर वो बन जाता है constant यान कि एक बार अगर उसकी value initialize होगी तो उसके बाद आप उसके अंदर नहीं value को initialize नहीं कर सकते हैं for example हमारे पास एक variable है integer a is equal to 5 and then after हम simple उसको print कराएंगे system.out.println and then after a को कराएंगे print चले यहां पर सबसे पहले terminal में हम उसको करेंगे compile file का नाम है my final.java compile किया हमने and then after run java my final तो देखें मैं output के अंदर perfect 5 देखने को मिल गया ठीक है अब मैं क्या करूंगा यहां पर a की value को change करने गा a is equal to 7 तो हम सभी को मालूम है अगर a की value पूरानी 5 थी और अगर आप नीचे कोई भी नई value आप उसके अंदर insert कर आओगे तो पूरानी value जो है वो delete हो जाएगी नई value आज लेगो ठीक है तो चल इसी concept के साथ हमने फाइल को अगेंड किया compile and run तो अब देखें a की latest value कितनी आ गई 7 ठीक है तो मतलब की variable हम इसी को तो बोलते थे ना जिसकी value बार बार change होती रहती ठीक है अगर मैंने एक और बार यहां पर a की value change की for example 2 से then after compile and run तो अब a की latest value कितनी आ गई दो clear तो इसी चीज को क्या बोलते थे variable यहां पर a जो है वो variable है यानि कि उसकी value change होती रहती है लेकिन might be अगर आपके पास एक ऐसा scenario है जहां पर आपको a की value fix करने है 5 आपका goal ऐसा है कि मुझे a की value throughout this program only 5 ही set करने है अगर user या फिर developer उसकी value change करना भी चाहाए तो फिर वह नहीं कर सकता ठीक है इस तरह से मुझे कुछ करना है तो फिर मुझे इस variable को final बनाना होगा क्या बनाना होगा final यानि कि constant एक बार अगर आपने value assign कर दे तो फिर अगें आप दूसरी बार उसकी value assign नहीं कर सकते तो ऐसा करने के लिए हमें shift और shift यहाँ पर declaration के left side एक keyword लिखना है final that's all किसी भी variable को आप final बनाना चाहते हो तो फिर उस variable के left side आपको लिखना है final keyword that's all अब यह जो मेरा variable है वो final बन गया यानि कि constant बन गया अब उसके पास shift और shift एक ही value होगी 5 अगर आप नीचे इस तरह से change करना भी चाहोगी तो फिर वो नहीं होगी देखे वो में एक error देगी सबसे पहले मैंने यहाँ पर किया compile तो देखे हमें दो error देखने को मिली सबसे पहले तो यहाँ पर error देखने को मिली a is equal to 7 जो किया है वहाँ पर write देखे क्या है cannot assign a value to final variable a उसी तरह से a is equal to 2 जो मैंने किया था वही पर भी same error cannot assign a value to final variable a यानि कि आप अगर कोई एक final variable बना चुके हो तो फिर उसके अंदर again value को change नहीं कर सकते तो आपको compulsory इसी तरह से लिखना होगा तब ही जाकर आपका program run होगा तो देखे अब मैं यहाँ पर चैसरी करूंगा compile तो अब मैं error देखने को नहीं मिलती है और अब हम करेंगे file को run तो तब जाकर मैं value कीवर्ड से मत आया जाता है only final keyword ओके चले अब मुझे बात बताएगा आप क्या यह चीज़ चलेगी क्या कि only उपर मैंने क्या किया declaration किया इंत्यान आप तर नीचे मैंने assignment किया उपर मैंने सिफ वेरियेबल को as of constant declare किया ना ठीक है लेकिन उसकी value मैंने नीचे अलग से assignment चले तो क्या अब यह चलेगी या नहीं चले मैंने save किया अगें यहाँ पर compile इंत्यान पर run तो देखे अब यह चीज़ चलोगी ठीक है तो क्या यह चीज़ चलेगी चले देखते हैं तो देखे अब यहाँ पर मुझे perfect error देखने को मिल गई वही वाली कि variable a might already have as assigned ठीक है कि वेरियेबल जो ए है आपका उसके पास already value जो आपका उसके पास already value है वो assign हो गई अब आप दूसरी नई value assign नहीं कर सकते हैं थोड़ी सी previous के मुकाबले error आपको थोड़ी different देखने को ठीक है variable जो आपका a है उसके पास already जो a की value है वो assign हो चुकी है अब आप दूसरी बार उसके अंदर value assign नहीं कर सकते हैं clear तो इस तरह से आप किसी भी variable की value या तो declare करते वक्ती या फिर इस तरह से declaration के बाद initialize कर सकते हो ठीक है आपकी choice है आपको जैसे भी करना चाहते हो कर स सकते हो clear तो किसका भी screenshot ले दो इस तरह से भी आपका value आ जाएगा तो यह था हमारा final keyword का use with variable final keyword को अगर आप variable के साथ यूज करोगे तो फिर वो variable क्या बन जाएगा constant या कुछ इस धियान में रखेंगे चलिए अब final keyword को आप method के साथ भी यूज कर सकते हो किस तरह से suppose मैं एक नहीं method क्रेट करूंगा for example EMP for employee and then after यहां पर में एक नहीं method क्रेट करूंगा for example this system.out.println employee data कोई भी डमीचीज मैं यह आप लिख दी तो अब यह जो डिस्प मेथड है वह आप बढ़ी आसानी से यहां से call कर सकते हो right aim का सबसे पहले मैं क्या बनाना होगा एक object कुछ इस तरह से and then after even की मदश से हम call करते थे डिस्प को चलिए अब मैंने इसको save किया यहां पर compile and then after run तो मैं perfect मिल गया employee data clear लेकिन अब इस वाली method को हम बनाते है final तो देखे क्या होता है मुझे कोई error देखने को नहीं मिलेगी same ही हमारा output आएगा employee data तो फिर आखिरकार final keyword लिखने का यहां पर मैं क्या benefit मेरता है तो यहां पर अगर हम employee class का child class बनाते तो क्या होता है वो देखे सपोज मैंने employee class जो है उसका child class बनाया for example a extends employee ठीके थोड़ी देर के लिए मैं यहां से final निकाल देता हूं तो अब देखें employee class की सभी properties indirectly कहां पर आ गई class a के अंदर आ गई ना यहां पर क्योंकि हमने inheritance किया यही तो रूल था उपर के यानिकी parent वाले class की सभी properties child class के अंदर आ जाएगी तो रूल के मताबिक हमें child class का ही object बनाना चाहिए रेट कुछ इस तरह से क्योंकि अब यह जो डिस्ट वाली method है वह indirectly कहां पर मुझूद है class a के अंदर तो हमने यह method क्या यहां पर inherit होगी क्या यह even जो है वो डिस्ट को कोल कर सकेगा चले देखते हैं यहां पर हमने किया compile तो यह अब भी inherit हो रही है final method जो है वो inherit भी हो सकती है ठीक है तो यहां पर हमें कोई दिकत नहीं देखने को मिली लेकिन अब देखे क्या होता है जब हम override करने की कोशिश करते है ओवर राइडिंग यानि कि क्या पैरेंट क्लास के अंदर जो method अवेलिबल है वह same method अगर आप यहां पर बनाते हों for example void disk यहां पर हमने कुछ अलग ही लिखा system.out.println और यहां पर हमने कुछ अलग लिखा for example child data ठीक है तो अब method overriding यानि की क्या जो मेरी method parent class के अंदर थी वही नाम की same method मैंने child class के अंदर भी बनाती देखे name भी same होना चाहिए और साथ ही साथ parameters भी same होने चाहिए यहां पर हमने कोई parameters पास किये नहीं तो हमने यहां पर भी नहीं करना है ठीक है तो same structure वाली same name वाली जो method अब अगें child class के अंदर भी बनाते हो तो उसी सिनारियो को बोला चाता है method overriding तो यहां पर हमने method overriding करके रखिए देखिए ठीक है उपर parent class के अंदर भी same method है same name वाली child class के अंदर भी वही same method है same name वाली लेकिन उसकी body different है गोल गीजेगा है उसकी body different है चले अब अगर मैं इस वाली method को comment out कर देता तो फिर क्या होता अब तक उपर वाली method वो same यहां पर inherit होती न रैट और वही हमने यहां पर output के अंदर बताया लेकिन अगर मैंने यहां पर वही same वाली method दुबारा बनाई तो फिर उपर वाली method आ अंदर बनाई लेकिन उसकी body change होगी पहले body यह आती थी employee data लेकिन अब body आएगी child data देखें save के हमने यहां पर आकर compile एंधिना पर run तो अब देखें क्या आगया child data ठीक है तो इसी scenario को बोलता जाता है method overriding उपर जो method थी न वो same नीचे बना दिया तो उपर वाली जो body थी व हमारी नई बनाई हुई body से that's all उसी को बोला जाता है method overriding बट हम यहां पर use कर रहे है final keyword का कि अगर parent class के अंदर जो method मौझू दे उसको मैं final बना दू तो फिर क्या यह method इस तरह से नीचे override हो सकती है का ठीक है वो हमें देखना है चली save किया हमने file को यहां पर किया compile तो दे disp नाम की जो method class A के अंदर cannot override disp in employee क्यों क्योंकि यह जो disp method है वो आपकी final method तो फिर उसका मतलब इस वाली method पर लोक लग चुका है अब जितने भी employee के child class बनेंगे उसके अंदर same यही वाली method complex लिया आएगी इसी body के साथ यह rule आपने बना दिया final को use करते ही अब आप void disp नाम की method अगें नहीं बना सकते है यानिकि disp नाम की method को आप again override नहीं कर सकते है उसकी body नहीं बना सकते है तो यह आपको clear cut यहाँ पर error देखने को मिल गी तो इस तरह से final keyword को जबी भी आप किसी method के साथ use करोगे तो फिर वो method कभी भी child class के अंदर override नहीं हो सकते है तो यह इसका use था चले आप इसका skin sure ले लो यह just security purpose के लिए है किसी भी method का final बनाते हो तो फिर in child class आप उसको कभी भी override नहीं कर सकते है आपको यहाँ से इसको remove करना होगा तब ज clear चले अब next है हमारे पास final class जी हाँ आप class को भी final बना सकते हूं चले मैं यहाँ पर ऐसे पहले लेने देता हूं अब यहाँ पर देखें हमने simple level inheritance किया एक class employee है उसका एक child class है एक डिस्प नाम की simple method है जो कि अलएड़ी यहाँ पर inherit हो जाएगी and then after हमने child class का object बनाया और डिस्प को call किया ठीक है चले अब यहाँ पर compiler को हमने call किया then after run तो perfect data आगया employee data अगर मैं यहाँ पर पूरे class को final बना तो क्या होगा जैसा कि मैंने अभी भी देखा था अगर हम किसी method को final बनाते है तो वो method दोबारा child class के अंदर override नहीं हो सकती ठीक उसी तरह से अगर आप किसी class को final बनाते हैं तो फिर वो class को आप extend नहीं कर सकते जिस class को भी आपने final बनाया मतलब कि उस class का अब child class बनना possible ही नहीं है एरर आएगी देखिए save किया मैंने file को यहाँ पर compile किया तो देखिए अब आपको error देखिए cannot inherit from final class employee अब आप employee को inherit कभी भी नहीं कर सकते क्योंकि आपका वो class तो final बन चुका है तो यह भी एक security purpose ही हुआ अगर आपको किसी भी class को restrict करना है कि उसका child class ना बनना है कोई भी अगर आप child class बनाते हो किसी parent class को reference रखकर तो वो normal class ही होना चाहिए अगर आपने उसको final class बना दिया तो फिर उसका child class इस तरह से नहीं बन सकता finish तो यह कुछ rule है किसी भी class को final बना दो तो फिर वो कभी भी inherit नहीं हो सकता ठीक है उसका कभी भी कोई child class बनी नहीं सकता यह rule है simple चले अब इसका भी आप screen शोर ले लो इस पूरे प्रोग्राम को run करोगे तो आपको same यही वाली error देखने को मिलेगी cannot inherit from final class employee clear ओके चली अब next थोड़ा सब आगे बढ़ेंगे final keyword के बारे में suppose मेरे पास यहां पर disp नाम की method तो मैंने यहां पर disp को call किया अब अगर मैं यहां पर कोई भी data पास करूँ for example file तो obviously मुझे यहां पर उपर उसको catch करना होगा suppose n नाम के variable के अंदर तो अब मैं यहां पर क्या करूँगा उस n को print कर वा सकता हूं system.out.println and then after n clear चले save करते हैं again यहां पर compile and then after run तो आपको perfect 5 मिल गया हाँ आप चाहो तो यहां पर उसकी value change भी कर सकते हैं आपने तो नीचे 5 बेजी ना उपर तो n की value यहां पर तो 5 आ गई लेकिन आपने यहां पर फिर से उसको replace कर दिया 78 से तो अब यहां पर क्या आएगा 78 आएगा obviously चले मैंने compile किया again run किया लेकिन आपको restrict करना है कि user ने जो call करते वक्त यहां से value पहजे थी throughout its body वही value रहनी चाहिए बीच में से कोई भी उसको replace करना ही नहीं सकता बीच में से कोई भी उसको modify भी नहीं कर सकता तो आपको यह वाला पास की n के अंदर आ गई लेकिन वह कौन सा होगा final होगा यान की constant होगा तो अब अगर आप 78 को इस तरह से assign करने की try करोगे तो यहां पर आपको error मिलेगी obviously ठीक है चले जैसे ही मैंने compile किया तो आपको error होकर ही रखी है तो अब आपको इस line को comment करना होगा तो अब देखें जैसे मैंने किया compile तो अब मैं error देखने को नहीं मिली और जैसे फाइल को किया run तो अब मेरी value perfect आ चुकी है तो final keyword की एक और usage आप इस तरह से इस इंप्लीमेट कर सकते हो कि आपका जो parameter था उस parameter को भी आप final बना सकते हो नहीं चैसे जो value आएगी same वही throughout this body implement होकर रहेगी बीच में से आप इस तरह से उसकी value change नहीं कर सकते है clear तो एक और usage ने यह भी देखा final parameter वाला चले इसका भी आप feature ले लो तो अब हम next देखते है final को आखिर कर आप किस और purpose के लिए भी यूज़ कर सकते है देखे सपोज इस employee के अंदर में कुछ properties कुछ attributes add करना चाहता हूं for example किसी employee का मेरे पास name हो सकता है right then after उसकी edge हो सकती है and then after उसका pancad number भी हो सकता है for example integer pancad number ठीक है तो यह जो pancad number है वो मैं final बनाना चाहता हूं तो आप कुछ इस तरह से लिख सकते हो ना final right तो अब without making any getter और setter आप directly इसको use करना चाहते हो तो name और as तो हमने use करी लिया था already जब हमने object और class के बारे में पढ़ा था तब directly right तो क्या किसी final variable को भी आप directly object के through access कर सकते हो क्या चले देखते हैं सबसे पहले तो हमने क्या बनाया employee class का एक object even then after even की मदश से सबसे पहले हमने access किया name और कोई name हमने रखना चाहा for example sandeep and then after even की मदश से हमने access किया उसका age और उसका age हमने रखा 28 then after even की मदश से हमने access किया उसका पान काड नमबर और हमने कुछ पान काड नमबर रखना चाहा कोई भी डमी ठीक है then after हमने इंस सभी को print करवाना चाहा system.out.println even.name then after even.age और इसी तरह से मैं और नए system.out के अंदर लिख देता हूं even.pan card number तो चले अब मैंने इसको save किया देखते हैं क्या यह run होता है क्या access कर पाता है चले compile करते हैं तो हमने यहाँ पर दो error देखने को मिलगी देखे सबसे पहले तो यहाँ पर final int pancard number पर यह जो आपने variable बनाया है not initialized in the default constructor क्या अंदी जगा कोई अलगी टैप के error देखने को मिली हमने जो variable बनाया है final वो आपका initialized नहीं हुआ है कहाँ पर default constructor के अंदर साथ ही साथ दूसरी error क्या है वो भी देख लेता है cannot assign a value to final variable pancard number pancard number के अंदर आप value assign नहीं कर सकते क्योंकि वो final थी लेकिन हमने अभी अभी previously देखा ना कि अगर first time कोई value assign हुई ही नहीं है तो एक बार तो atlition करी सकते है लेकिन यहाँ पर आपको मना कर दिया देखिए class और object के देखने को मिली जहां पर हमें एक hint मिली कि pancard number वाला जो variable है वो default constructor के अंदर initialize नहीं हुआ है त्यांदी जगा default constructor की बात यहां पर हुई है तो मतलब कि जब भी आप किसी class के अंदर final property बनाते हो तो उस property को आपको compulsory default constructor के अंदर ही क्या करना होगा उसको initialize करना होगा तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे एक default constructor को बनाएंगे इस तरह से and then after इस constructor के अंदर हमें इस variable की value assign करनी होगी for example यहाँ पर हम लिग देता है यह वाला हमारा जो number है वह पान card number कुछ इस तरह से and then आप यहाँ से remove कर सकते हो चलिए अब हमने save किया अब यह तो हम सभी को मालूम है न कि यह जो default constructor है वह कब call होगा जब आप किसी object को create कर होगे तब तो जैसे ही मैंने even को बनाया यह automatic call हो गया यानि कि पान card number जो है वह मेरा assign हो गया then after हम आपने manually name और edge को भी assign कर दिया and then after तीनों property को क्या कर दिया call कर दिया print करवा दिया चलिए save किया हमने again compile and then after run तो देखे तीनों property successfully मैरी access हो गई print हो गई clear तो यह एक और scenario हमने देखा त्यान दीजेगा जब भी आप class के अंदर किसी property को final बनाते हो तो वह property आप directly यहाँ करने के लिए compulsory आपको चाहिए होगा एक constructor clear यहाँ पर आपको दिखाए देता होगा default constructor वाली error तो इसलिए हमने बनाया default constructor तो इसका एक rule है जब भी final property होगी उसको compulsory assign करना होगा with using constructor that's all लेकिन यह तो हमने default constructor के साथ किया क्या मैं प्राम्ट्राइस के साथ उसको call कर सकता था क्या चले देखते हैं जैसे हमने object बनाया हमने दोनों की value यहाँ पर pass कर दी name की भी और edge की तो हमें इस तरह इन दोनों की property अब देने की जरूवत नहीं है लेकिन यह दोनों यहां नीचे से send की वो मैं यहां पर हो पर catch भी तो ल्योंकि और को मैंट की होगी सपोस्पोस पहली थी string वाली जिसको मैंनकी प्रीस्ध द्री उसी को मैंने ऑली लेकिन हमें तो किसके अंदर सेव करानी थी नम और एज के अंदर राइट तो मैंने या पर लिग गया थिस.name तो मैंने सेव किया चलेगी चलेए देखते हैं तो यस प्यरामेटराइज वाली मैथड भी हमारी चल गई ठीक है चलेए यहां पर मैं एज को रिमू करता हूं कोई नई एज डालता हूं तो देखें सक्सेस्फुली हमार आउपूट आ रहा है ठीक है तो डिजन मेंटर डिफोल कंस्ट्रेटर या फिर इस तरह से नेमड कंस्ट्रेटर बट एक कंस्ट्रेटर के अंदर ही किसी फाइनल प्रोपर्टी को आप असाइन कर सकते हो ठीक है यह आपको ध्यान में रखन साथ भी आप फाइनल कीवड को सक्सेस्फुली रण कर सकते हो एक्साइस कर सकते हो लिए तो इस तरह से आपको कुछ सॉल आउट करना होगा जब भी आप फाइनल प्रोपर्टी किसी क्लास के अंदर बनाते हो तब वाया युजिंग डिफोल कंस्ट्रेटर या फिर वाया देख लेते हैं सपोज इस क्लास के अंदर एक और वेरियबल है फ्र गजापल कंपनी सब्सक्राइब को में आप पे यह वेरियाबल या फिर सभी एंप्लॉई के लिए क्रेकर होगा सेमी और ना किसी एक कंपनी के लिए हम एंपलुई का डेटा ले रहे तो सभी की कंपनी यहां पर यहां पर नीचे सबसे पहले पास कर दो बट क्या होगा अगर मैं स्टैटिक वेरेबल को भी फाइनल बना दू तो अब क्या होगा तो अब आप इसकी वेल्यू कहां पर पास करोगे और किस तरह से सबसे पहले इसको यहां पर प्रिंट करवाना चाहाँ ठीक है इवन की मदद से कंपनी नेम को तो कंपनी नेम सबसे पहले मैं इस तरह से तो देखें यहां पिस मेरी जो है वह इस तरह से एकस्सेओक यस यान कि यस आप इस सर अब relevant पर सकते हो लेकिन आप इसका यह कर सकते हैं कियाँ आप इसकी वेल्यू कर सकते हो सकते हो देखें राखन पहले कि इसको चैन्च करने कि ट्राइए करूँगा तो आप उसको चैंज नहीं कर सकते हैं तो क्या इस तरह से अब आप कर सकते हूं स्टैटिक फाइनल वेरियेबल की वेल्यू मैंने यहां पर नहीं रखी बर्ट पैरामेटराइस कंस्ट्राटर के अंदर रखी है तो क्या पीकी वार यहां पर असाइन हो जाएगी एक ही बार में राइट चली देखते हैं अगेन मैंने किया कंपाईल तो देखे एरर आगी के नोट असाइन वेल्यू टू फाइनल वेरियेबल कंपनी फाइनल वेरियेबल के अंदर आप वेल्यू असाइन कर ही नहीं सकते हो हमने एक तरीका तो देखा ना यहां पर से आप असाइन कर सकते हो लेकिन अगर यहां पर भी असाइन नहीं है तो फिर और कौन सी वैलिड प पोजीशन क्या आप यहाँ पर मैंड के अंदर कर सकते हो क्या चले मिन यहाँ पर अब एकसेस करने की ट्राइ करें पर सकते हो क्या्य इन यहां पर यहाँ पर भी आप को एरट देखने को मिलिए cannot assign a value to final variable company ने आप यहाँ पर भी final variable की value put up नहीं कर सकते हैं तो अब और कौन सी value position बचिए है इसका answer है static block आपको compulsory static block के अंदर final variable की value assign करनी होगी कुछ इस तरह से क्यों क्योंकि यह जो final variable है वो static है तो static final variable की value only and only static block के अंदर ही initialize हो सकती है और हमने पहले भी पंट लिया था जब हमने static के बात बात की थी तब ठीक है कि जब भी static block आपके class के अंदर होगा तो सबसे पहले आपका static block run होगा and then after आपका constructor को लोगा है तो चले save किया मैंने compile किया and then after हमने किया run तो अब देखे successfully PQR जो है वो assign हो गया ठीक है तो यह बहुत ही बड़ा IMP question है इंटर्यू के अंदर आपको कई बार पुछा जाएगा यह ठीक है कि जब भी आपके class के अंदर एक static variable है जो की final भी है तो इस तरह के variable की value आप किस position पर assign कर सकते हो हाँ सबसे पहला answer आप इस तरह से तो करी सकते हो जब declare किया तब भी आप कर दो लेकिन declaration के वक्त मुझे अगर उसकी value assign नहीं करनी तो और कौन सी valid position है तो एक ही valid position है जो की है हमारा static block compulsory static block के अंदर ही आपका static final variable initialize हो सकता है और कहीं पर भी नहीं तो चले इसका भी आप screenshot ले लो यह था हमारा final keyword का last usage तो इतनी इतनी तरीकों से आप final keyword को यूज में ले सकते हो clear चले इसका भी आप नीचे वाला main class का भी screenshot ले लो ठीक है चले तो आज के session के अंदर हम सिर्फ इतना ही रखते है final keyword को हमने आज के session के अंदर fully detail के अंदर देख लिया ठीक है अब next session के अंदर हम देखेंगे के अंदर देखा था तब हमने वहाँ पर five taps के inheritance की बात की थी single multi-level multiple hierarchical और hybrid जिसमें हमने देखा था multiple और hybrid inheritance directly possible नहीं है लेकिन फिर भी अगर आपको possible करने है तो फिर आप indirectly interface की मदर से कर सकते हो तो इन सभी के बारे में detail के अंदर देखेंगे next session के अंदर फिलाल आपको क्या करना है इस chapter के अंदर हमने जितनी भी बात की abstraction की final keyword की ठीक है उतना सब कूछ आपको full detail के अंदर practice कर लेनी है सभी का usage अलग-अलग तरीकों से देख लेना है clear तो चलिए अब हम मिलते हैं हमारे next session के अंदर